सिरोही का एक ऐसा मंदिर जो देखने में बहुत छोटा सा लग रहा है, बहुत एकदम सामान्य सा मंदिर लग रहा है, लेकिन ये बहुत पुराना है, बहुत प्राचीन है और लोगों की बहुत श्रद्धा है। इस मंदिर का नाम है श्री कृष्णेश्वर महादेव मंदिर और इसी मंदिर का दूसरा नाम है श्री त्रिवेणी महादेव मंदिर। त्रिवेणी महादेव मंदिर यहाँ की नाम से इस स्थान का परिचय है और त्रिवेणी इस मंदिर को इसलिए कहा गया है कि यहाँ तीन नदियों का संगम होता है, तीन नदियों का। ऐसे स्थान कभी-कभी मिलते हैं। हम बड़ी त्रिवेणी की भी जब बात करते हैं प्रयागराज की, लेकिन हम यहाँ एक उस त्रिवेणी की भी बात आज कर रहे हैं जहां तीन नदियों का संगम होता है, उसका हम परिचय दें। उससे पहले हम श्री महादेव जी के चरणों में वंदन करते हैं, प्रणाम करते हैं। ये श्री कृष्णेश्वर महादेव हैं। <clears throat> यहाँ ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों की प्रतिमा है, तीनों की मूर्तियां हैं और यहाँ हर दिन पूजा पाठ सामान्य तरीके से होती है। सामान्य तरीके से महादेव के प्रतीक के रूप में शिवलिंग है, जहाँ पे शंख आदि जो ये पूजा की सामग्री होती है। यहाँ ब्रह्मा जी विराजमान हैं जिनके हम दर्शन करें। यहाँ विष्णु जी हैं और श्री गणेश जी हैं। <clears throat> मंदिर बिल्कुल एक सामान्य से गुंबद बना हुआ है यहाँ और इस सामान्य से मंदिर की कहानी बहुत बहुत पुरानी है, बहुत असामान्य है। यह एक बड़ा इतिहास है यहाँ का। इस इतिहास में अगर हम बात करें, यहाँ ये हम नंदी को भी एक बार नमन करते हैं, प्रणाम करते हैं। और यहाँ कछुआ है जो कश्यप के रूप में होता ही है। ये जंगल में मंदिर है। इस मंदिर के बारे में आज बहुत बातें बताई है यहाँ के पुजारी जी ने। यहाँ जवाना राम जी हैं माली और एक ये भाई हैं। यहाँ एक सेवापुरी जी हुए हैं, संत हुए हैं सेवापुरी जी। मैं उनके उनकी ये समाधि है सेवापुरी जी की, यही इन्होंने तप किया। ठीक है, बिल्कुल। मैं परम पूजनीय संत सेवापुरी जी के भी आपको एक बार दर्शन कराने की मेरी दिली इच्छा है। और सेवापुरी जी ने इस एकांत में जंगल में तप किया, साधना की। यहाँ जो जीव दया के जो सामान्य प्रकल्प होते हैं वो तो यहाँ दिखाई दे रहे हैं। पानी का जैसे ओडू है, क्योंकि जंगल में जीव होते हैं, प्राणी होते हैं।
ये यहाँ त्रिवेणी के बारे में आज भाई बहुत अच्छा बता रहे थे। यहाँ तीन नदियों का संगम है। मैं यहाँ के इस थोड़ा सा एक ये इधर आबू से आती है नदी जिसका नाम वाडेली नदी है। वाडेली नदी और इधर से फिर दो नदियां आती हैं, एक वेलांगरी और आगे कृष्णगंज से आती हैं और एक बालदा नदी। तीनों का एक संगम स्थल होना या जहाँ पे है वहाँ ये त्रिवेणी धाम है, त्रिवेणी महादेव मंदिर है और ये अपने आप में बहुत खास हो जाता है। हम इस महादेव की एक बार परिक्रमा करें क्योंकि हमारी देव दर्शन यात्रा का एक हमारी यात्रा तभी पूरी होती है एक तरह से जब हम उस मंदिर की, उस इस देव मंदिर की हम एक बार परिक्रमा कर लेते हैं। यहाँ ये परिक्रमा मार्ग है। मंदिर चमक दमक से दूर है, बिल्कुल एकदम ऐसा लगता है हम यहाँ अगर एक ग्रामीण परिवेश की बात करें या जंगल की बात करें या उस निर्जन स्थान की बात करें जहां आज हम आए थे, तो हमको भी चार जगह पूछताछ करनी पड़ी। यहाँ ये कुछ दो भाई हैं, भगत के रूप में यहाँ काम करते हैं, उन्होंने भी कुछ कहा है, उसको भी हम कहें। वाडेली का एक इतिहास रहा है, हम उस इतिहास पे केवल इतनी ही बात करेंगे कि वाडेली नदी से आने वाला पानी सिरोही की प्यास बुझाता है। ये पुनः हम महादेव जी के दर्शन करें और ब्रह्मा विष्णु महेश के दर्शन करें, क्योंकि तीन देव रक्षा करे ब्रह्मा विष्णु महेश। वाडेली सिरोही की प्यास बुझाता है, वाडेली नदी। और वाडेली से एक बहुत बड़े समाज सेवी राजनेता जिनको सभी जानते हैं, श्री लुम्बा राम जी चौधरी साहब, उनका भी एक बड़ा प्रभाव है समाज में। चौधरी परिवार, रेबारी परिवार के ही लोग हैं ज़्यादातर इस गांव में, कलबी समाज के, चौधरी कलबी समाज के। लेकिन यहाँ की एक बात अभी इस भाई ने जो बात कही वो कुछ इस बात को बयां करती है कि इस मंदिर में आने का कोई सीधा सीधा रास्ता नहीं है। ये अपना आप में एक गंभीर चुनौती भी कही जाएगी उस सरकार को भी जिस सरकार से हमारे लुम्बाराम जी हैं, और उस सरकार को भी जो वर्तमान सरकार है इस विषय में जरूर चिंतन करें, क्योंकि ये प्राचीन मंदिर है, बहुत पुराना मंदिर है। ये यहाँ क्या आप क्या पुजारी जी हैं यहाँ? क्या नाम है आपका?
ज्वार जी
आपका नाम जवाहर जी है, आप पुजारी जी हैं। कितने साल से पूजा करते हैं ये?
मैं तो बस अतरा अतरा
अतरा था, मतलब हम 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 उम्र की बात कभी नहीं करेंगे, हम वर्षों में भी बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे कि जब अतरा था, मतलब बचपन से हमने भक्ति सीख ली और आपके परिवार वाले भी पूजा पाठ से ही रहे होंगे। कितना पुराना मंदिर होगा ये?
वही अस्सी एक साल तो भाई।
अस्सी साल है, ठीक है, चलो आपको अस्सी साल की जानकारी है, कोई बात नहीं। लेकिन ये मंदिर का कोई रास्ता नहीं है, ये एक विडंबना है, हमको भी खेतों से होके आना पड़ा और इस बारे में सोचना चाहिए, पंचायतों को भी सोचना चाहिए, क्योंकि हम देवस्थान तक अगर नहीं पहुंचेंगे तो फिर हमारी तमाम यातायात प्रणाली को हम बहुत श्रेष्ठ नहीं कह सकते। और इसी के साथ हमने आज श्री कृष्णेश्वर महादेव मंदिर, जहां कृष्ण भी आ रहे हैं और जहां महादेव भी आ रहे हैं, जहां विष्णु भी आ रहे हैं, और यहाँ आके ये जो नगाड़े हैं जब भी बजते होंगे आरती के दौरान तो सच में गूंज जाता होगा पूरा वायुमंडल, और पूरे इस ध्वनि तरंगों से यहाँ एक पॉजिटिव एनर्जी का एक प्रभाव बहने लग जाता होगा। और आप क्या कहेंगे, यहाँ सेवा गिरी जी ने तप किया था, आ, आ, काफी लंबे समय तप किया होगा, यहीं शरीर छोड़ा आपने?
हाँ दे सुरी।
अच्छा, दे यहीं छोड़ी, चलो बहुत अच्छा। आपका क्या नाम है भाई?
सीताराम।
सीताराम। आपके तो नाम में ही लोगों का कल्याण है, आपका नाम ले लेंगे तो हम संसारी लोग तो वैसे ही तर जाएंगे। सीताराम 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 कहिए और जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए। हमारे भाटी साहब को भी हम नमन करते हैं और इस देव यात्रा को, इस देव दर्शन यात्रा का आज का पड़ाव हम यहीं विराम करते हैं। बोलो श्री कृष्णेश्वर महादेव की जय।